नमस्कार मेरा ना मैं रिश्व कुमार और आप जुड़ चुके हैं हिंदी रश के साथ वेल गेस वाट आज ना मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि फाइनली इस साल की अब तक की सबसे बैस सीरिस मुझे मिल गई है मिल गई है ब्लडी हेल विद मिडियोक्रसी स्वागत आपका फिल्म परिचे में और आज मैं आपको मिलवाऊंगा ब्लडी ब्रदर्स से स्वागत आपका ब्लडी ब्रदर्स की दुनिया में जहाँ ब्लडी ब्रदर्स की रूप में आपको नजर आएंगे जैदी बहलावत और मौहमद जीशान आयूब विलेन के रूप में आपको नदर आएंगे सतीश कौशिक वेल देखिए, for your kind information, ये सभी न, इस फिल्म में spectacular है फिल्म में न, शहर अपने आप में एक character है जी हाँ, फिल्म जो है वो उटी-based है और मुझे न, वहाँ घूमने जाना है पैसे है तर पास, देपाए का Beautifully poised होना न, को इस सीरीज से सीखे इस सीरीज में जितने भी important plots हैं, twists हैं, वो आपको बिल्कुल सही सही समय पर रिवील होते हैं कहने कतात पर ये है कि सीरीज में राइटिंग बहुत उंदा है सीरीज इंटरस्टिंग है, ग्रिपिंग है, एंड मोस्ट इंपोर्टनी, वेरी वेल परफॉर्म्ट अल्सो, if you want to be a brother न, don't be a vibhishan यार, try to be a lakshman किस का है ये तुमको, इंतजार में होना I personally love flawed characters और इस सीरीज में तो सारी दुनिया है flawed characters कि है और best part बता क्या है, कोई अपने flaw से भाग नहीं रहे, कोई कुछ छुपा नहीं रहे सबको बता है कौन कितने पानी में है Sir, ये तो प्रटी है Thank you Basically, सीरीज में न, कुछ भी unrealistic नहीं है Just like मैं bank balance अब बात करते हैं सीरीज के pros and cons के बारे में फिर आपको decide कर लीजिएगा कि आपको इस सीरीज देखनी है या नहीं देखनी है इस सीरीज में न, screenplay और writing उंदा है characters को डेवल्प होने के लिए appropriate time दिया गया है जैसे-जैसे सीरीज आगे बढ़ती है न, आप एक emotional connect feel करते हैं एक empathy feel करते है characters के लिए सीरीज में न, world building fabulous है जैसे-जैसे आप सीरीज को देखते है न, आप characters को judge करते हैं लेकिन, जैसे सीरीज आगे बढ़ती है न, screenplay writers आपको उपता क्या देते हैं शॉक ओ भाई साब, ये इसलिए नहीं हुआ So that means कि writing बहुत उंदा है Also, characters ने इतना उंदा निभाया है कि आपको ऐसे लगेगा कि आप literally Ooty में है Ooty की जिंदगी जी रहे हैं और इन characters का part है, आप उनके साथ जी रहे हैं अभी हम जिंदा हैं पहली तो ये कि जो Tina और Zee Shah Naeub का love angle है न, उसमें emotional connect थोड़ा सा missing में रहता है दूसरी बात ये है कि ये जुमारे villain है वो ऐसे क्यों बात करते हैं कि हम तुमें जिंदा नहीं चोड़ेंगे नौर्मान आवाज में भी तो बोल सकते हैं, villain ये क्या है? इनसाफ होगा अब आते हैं मुद्दे की बापते आपको इस सीरीज देखनी चाहिए ये नहीं देखनी चाहिए वेल देखिये, मुझे तो बहुत मजा है परस्नली बहुत ही जादा मजा है आप अगर मेरी माने ना, तो अभी जाके इस सीरीज को जीफाइब पर देख लीजे अगर आपको इस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें अपने जाने को लग साथ शेयर करें और हाँ, बेल आइकन दबाओ यार तब ही तो पता चलेगा, मैंने दस्तक दी है रिमेंबर, नॉक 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 क्योंकि फाइनली इस साल की जी हाँ मुझे हंडर परसेंट गरेंटे में मौहमध जीशान आयूब का नाम भूलोंगा मौहमध जीशान आयूब, ऐसे बोलता है